हेलो स्टूडेंट्स, हमने कल स्ट्रिंग के बारे में अच्छे से थियोरेटिकली चीज़ें पढ़ी थी। आ, उसके कुछ एग्जांपल्स भी, बेसिक एग्जांपल्स हमने कल देखे थे। आ, इस वीडियो के अंदर ज़्यादा लंबा वीडियो नहीं होने वाला है। आ, इस वीडियो में हम एग्जांपल्स देखेंगे स्ट्रिंग के और अच्छे कुछ एग्जांपल्स देखते हैं जिनमें हम स्ट्रिंग को थोड़ा मॉडिफाई करने की कोशिश करेंगे क्लासेस को यूज़ करके, और देखेंगे कि वो मॉडिफाइबल है कि नहीं है। और इस तरह के एग्जाम्पल जो है हम आज देखने वाले हैं। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। जैसे मान लीजिए फर्स्ट एग्जाम्पल हम लेते हैं, नोटपैड खोलेंगे। मान लीजिए मुझे स्ट्रिंग का चेक करना है कि स्ट्रिंग में मैं कुछ वैल्यूज़ डालूं और वो अपडेट हो रही हैं नहीं हो रही हैं, वो चेक करना है। ठीक है, तो उसके लिए एक प्रोग्राम लिखते हैं हम। अच्छा, आ, पहले इसको सेव कर लेते हैं। String example four dot Java नाम से मान लीजिए हम इसको कर लेते हैं सेव, और हमने क्लास का नाम रखा स्ट्रिंग एग्जाम्पल फोर। ठीक है, तो इस तरीके से हमने एक क्लास बनाई है। Then public static void main string. ठीक है, अब देखिए हम एक स्ट्रिंग बनाते हैं। स्ट्रिंग नाम मान लीजिए इसका एस टी आर रख लेते हैं। न्यू ऑपरेटर से बनाने की ट्राई करते हैं, आप सीधा भी बना सकते हैं। यहाँ हमने इसको न्यू ऑपरेटर से बनाने की ट्राई किया है, और मान लीजिए हमने यहाँ लिखा आ, आपके इसको लिख लेते हैं वही Arya इंस्टीट्यूट। ठीक है, ये स्ट्रिंग आपने बना ली है। ठीक है, अब इसमें एसओपी लिखते हैं, system dot out dot print. ठीक है, और इसके अंदर आपको मान लीजिए प्रिंट कराना है तो एस टी आर को हम प्रिंट कर लेते हैं। तो पहले इसको देख लेते हैं कि ये ओरिजिनल स्ट्रिंग हो। एग्जाम्पल्स आप कहीं से भी ट्राई कर सकते हैं। एग्जाम्पल्स का आ, कोई भी नेट पे भी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, बहुत एग्जाम्पल आप खुद से भी बना सकते हैं। तो एग्जाम्पल्स जैसा आपका दिमाग कहता है वैसे आप ट्राई कीजिए, कोई इशू नहीं है, ठीक है। अब मान लीजिए एक कल फंक्शंस की बात कर रहे थे, तो उन्हीं में एक फंक्शन होता है आपका जो कि आपका कैरेक्टर्स को सेट करवाता है किसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग में, ठीक है। एक तो हमने आपको कल फंक्शन कराया था कैर एट, उसका मतलब होता है कि कैरेक्टर जो है वो कौन से इंडेक्स पर है ये वो आपको रिटर्न करता था। और यहाँ जब बात कर रहे हैं तो अब मैं फंक्शन कर रहा हूँ सेट कैर एट, ठीक है। तो आपके दिमाग में सबसे पहले क्या आना चाहिए कि भाई फंक्शन का नाम है सेट कैर एट, इसका मतलब ये जो है कैरेक्टर को कहीं सेट कर रहा होगा, ठीक है, किसी पर्टिकुलर इंडेक्स पर ये उसको सेट कर रहा होगा। तो अब हम इसमें सबसे पहले मॉडिफाई करने की कोशिश करते हैं। तो मान लीजिए एस टी आर हमारी स्ट्रिंग का नाम है, S T R dot set char at, ठीक है। अब ये एज एन आर्ग्यूमेंट क्या लेगा, ये आप थोड़ा सा समझिए। ये एज एन आर्ग्यूमेंट लेगा आपका इंडेक्स, और आपको क्या इंसर्ट करना है वो ये एज एन आर्ग्यूमेंट लेगा, ठीक है। तो मान लीजिए आपको फिफ्थ पोजीशन पर मान लीजिए कुछ इंसर्ट करना है कैरेक्टर, तो आपको पता है कैरेक्टर को आप कैसे लिखते हैं, और मान लीजिए वहाँ पर आपको लेट्स से स्टार प्रिंट करना है, ठीक है। ये मतलब आपको ये जो Arya इंस्टीट्यूट है इसके अंदर इस चीज़ को प्रिंट करने की कोशिश करनी है, मतलब Arya आए और इसके बाद में जो फिफ्थ पोजीशन है वहाँ पर आपका स्टार प्रिंट हो जाए, ठीक है। अब पहली बात तो आपके दिमाग में यह आना चाहिए कि क्या ऐसा करना पॉसिबल भी है कि नहीं है, ठीक है, कहीं एरर तो रिटर्न नहीं होगी। तो अगर मैंने आपने ढंग से मेरी पिछली क्लास देखी है और वहाँ आपने अगर स्ट्रिंग के बारे में पढ़ा है थियोरेटिकली, तो आपको समझ में आया होगा कि स्ट्रिंग जो क्लास है वो इम्यूटेबल क्लास थी, ठीक है ना। तो अगर आप सीधा कॉन्कैट करते थे तो वो आपको वैल्यूज़ पुराने वाले देता था, क्योंकि आप जब कॉन्कैटिनेट कॉन्कैटिनेशन करते हैं तो उसका एक डिफरेंट ऑब्जेक्ट जो है वो बना लेता है कॉन्कैट करके, जबकि वो सेम ओरिजिनल स्ट्रिंग के अंदर कभी चेंज नहीं करता है, एक नई नई स्ट्रिंग ही तैयार कर देता है, ठीक है ना। तो वो कोई इशू नहीं है। अब इसमें तो हम क्या करना चाह रहे हैं, इसमें हम नई स्ट्रिंग नहीं क्रिएट कर रहे हैं, इसके अंदर हम उसी स्ट्रिंग के बीच में कुछ जो है वो इंसर्ट करना चाह रहे हैं। मतलब अब आप ओरिजिनल स्ट्रिंग के अंदर ही चेंज करने की फोर्सफुली कोशिश कर रहे हैं किसी फंक्शन के थ्रू, ठीक है। तो देखते हैं एक बार इसका कि ये पॉसिबल है कि नहीं है।
और उसके बाद इसको प्रिंट करा लेते हैं। और इसको लिख लेते हैं अपडेटेड स्ट्रिंग लिख लेते हैं, ठीक है। और यहाँ पर आप एस टी आर को अब प्रिंट करवा सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर काम कर लेंगे, ठीक है। String example four dot Java, okay, हमने इसको फोल्डर में नहीं खोला है। अब ये हम कंसर्न फोल्डर पर हैं और यहाँ हम लिखते हैं Java सी फाइल का नेम डॉट Java. हाँ, क्या प्रॉब्लम है? स्ट्रिंग एग्जाम्पल, हम्म, हमने फाइल यहीं पर सेव की है क्या? देखना होगा हमको एक बार। नहीं, यहाँ पर फाइल सेव नहीं है। देखो, कभी भी ऐसी आपको प्रॉब्लम आती है, आप सीधा डी I R लिख करके चेक कीजिए, क्या स्ट्रिंग एग्जाम्पल फोर नाम से कोई क्लास यहाँ पर बनी हुई है क्या, कोई फाइल यहाँ बनी हुई है क्या? तो बिल्कुल नहीं बनी हुई है, ठीक है। इसका मतलब जो हमने सेव किया था, इसको सेव करते वक्त हमको थोड़ा सा ध्यान नहीं रहा कि ये कहाँ सेव हो रही है, ठीक है। तो ये हम एक बार सेव कर लेते हैं डेस्कटॉप में, ठीक है। चलिए देखते हैं, अब फाइल यहाँ आ गई, तो बिल्कुल आ गई है, ठीक है। अब एक बार इसको करके देखते हैं। एरर आती है तो कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। देखिए क्या आता है, अब आप अच्छे से देखिए, आपको जो एरर आई हुई है ये देखना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्या आई है? Can not find symbol S T R dot set char at. ये जो आपका स्ट्रिंग क्लास है उसका जो आपने ऑब्जेक्ट बनाया, जो रेफरेंस बनाया एस टी आर, ये तो फाइंड आउट ही नहीं कर पा रहा है किस तरह का कोई फंक्शन है, ठीक है। तो ये इंसर्ट भी नहीं कर सकता क्योंकि जो सेट कैर एट फंक्शन है ये किसी पोजीशन पर इंसर्ट करने के लिए है और आपने जो स्ट्रिंग क्लास है वो इम्यूटेबल क्लास है, तो जब आप इसको उस पर फायर करेंगे तो ये आपको एरर थ्रो करता है और नीचे लिखता भी है कि variable S T R of type string. देखिए आप अगर नीचे देखें अच्छे से तो क्या लिखा हुआ है, variable S T R of type string. तो ये आपको बताना चाह रहा है कि इसका टाइप स्ट्रिंग है और वहाँ पर ये काम नहीं करता, इसलिए कैन नॉट फाइंड सिंबल आ रहा है, कैन नॉट फाइंड फाइल नहीं आ रहा। तो फाइल हमको मिल गई है, हमने कंपाइल कर दिया है, अच्छे से रन कर दिया है, बट प्रॉब्लम आ रही है इसके साथ में, ठीक है। अच्छा, इसको हालांकि हमने अभी स्ट्रिंग बफर और बिल्डर क्लास अभी नहीं पढ़ी है स्ट्रिंग के रिगार्डिंग, बट अगर मैं आपको यहीं पर उस चीज़ को आ, करके दिखाना चाहूँ, देखिए एक बार, हालांकि हम उसको भी अच्छे से पढ़ेंगे, उसके एग्जाम्पल्स भी बहुत अच्छे एग्जाम्पल्स भी देखेंगे, बट अगर मान लीजिए <clears throat> मैं ये चाहूँ कि भाई आ, इस पर्टिकुलर स्ट्रिंग में मुझे चेंज करना ही है, ठीक है, तो मैं आपको अभी एग्जांपल दिखाता हुआ चलता हूँ ताकि आपको जब मैं कल स्ट्रिंग बफर क्लास पढ़ाऊँगा, मतलब नेक्स्ट लेक्चर में, तब आप इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझ पाएंगे। जैसे मान लीजिए यहाँ हम इसकी जगह एक और थोड़ा चेंज कर दें, आ, ये तो रहेगा ही, अभी ये हमको एरर रिटर्न करेगा तो इसलिए हमने इस पर्टिकुलर चीज़ को यहाँ छोड़ दिया है। अब मान लीजिए मैं यहाँ इसको करता हूँ स्ट्रिंग बफर और इस क्लास का नाम भी मैं स्ट्रिंग बफर कर देता हूँ। अब देखिए आप, कुछ भी चेंज नहीं किया है मैंने कोड में, सिर्फ एक ये कमेंट की है लाइन, और ये कमेंट इसलिए हो जाएगी क्योंकि ये सॉरी ये नहीं, ये वाली नहीं, ये कमेंट ये प्रॉब्लम कर रही थी अभी तक, ठीक है। आ, क्या प्रॉब्लम कर रही थी कि एस टी आर जो है आपका क्या था, स्ट्रिंग टाइप का था, पर क्या इसको अब कमेंट करने की ज़रूरत पड़ेगी हमको? तो अब आप देखें कि एस टी आर ऑटोमेटिकली क्या हो गया, स्ट्रिंग बफर का हो गया है, तो मैं कमेंट नहीं करूंगा, उसके बाद भी ये काम करना चाहिए, ठीक है। तो अब एक बार इस प्रोग्राम को चला के देखते हैं, तो मतलब आपने स्ट्रिंग बफर भी पढ़ लिया है इस छोटे से प्रोग्राम के अंदर, ठीक है। अगर मैं इस बफर को हटा करके बिल्डर लिख दूंगा तो ये बिल्डर क्लास का ऑब्जेक्ट बन जाएगा और उसके हिसाब से रिजल्ट देगा। तो string buffer, string, string builder इसी तरीके से काम करती है। हालांकि हम इसको अच्छे से अभी और देखेंगे क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है Java का, इसीलिए मैंने आपको बाकी जो डेटा टाइप्स हैं या बाकी जो आपके प्रिमिटिव्स हैं उन पर बहुत ज़्यादा टाइम इसीलिए नहीं दिया क्योंकि वो आपने ऑलरेडी सी या सी प्लस प्लस में पढ़े हुए हैं। स्ट्रिंग थोड़ा सा अलग तरीके से यहाँ आता है और एक एरे में हम थोड़ा टाइम देंगे, एरे भी थोड़ा सा अलग तरीके से यहाँ आता है। चलिए करके देखते हैं, इसको रन करवाते हैं।
देखिए अब आप अच्छे से देखें तो अपडेटेड स्ट्रिंग जो यहाँ पर आ रहा है नीचे, इस अपडेटेड स्ट्रिंग के अंदर स्टार आ गया है आई की जगह, ठीक है, मतलब फिफ्थ पोजीशन पर ये आपका निकल के आ गया है और वहाँ पर इम्प्रिंट हो गया है। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब अब हमने इम्यूटेबल और म्यूटेबल का मतलब समझ लिया है कि वो क्लासेस जिनके अंदर या वो चीज़ें जिनके अंदर हम चेंज कर सकते हैं वो म्यूटेबल होती हैं, जिनको चेंज नहीं कर सकते हैं इम्यूटेबल होती है। और ये लाइव एग्जांपल आपने देखा स्ट्रिंग बफर और स्ट्रिंग के बीच में। बिल्डर क्लास का भी आप ऑब्जेक्ट बनाएंगे आपको सेम ही आउटपुट मिलेगा, उसके क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं वो हम आ, देखेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। बट अभी के लिए आप <clears throat> यही दिमाग में रखिए कि ये इस तरीके से काम होता है, ठीक है ना। और हम इसको क्यों अपडेट नहीं करते हैं, क्या रिक्वायरमेंट है, इसके बारे में हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से अच्छा, अगर आपको इस, इसी पर्टिकुलर स्ट्रिंग में आपको एक एक कैरेक्टर को मान लीजिए आपको एक्सेस करना हो तो कैसे करेंगे भाई? ये भी तो एक अपने आप में बात है ना कि ये स्ट्रिंग है, आ, अब सर मुझे इसमें एक एक कैरेक्टर को एक्सेस करना है तो कैसे करूँगा, ठीक है। तो आप इसको इस तरीके से लगा सकते हैं, ठीक है। तो फॉर लूप का यूज़ करेंगे, फोर, और मान लीजिए आपने इसको किया int i is equals to zero से आप इसको स्टार्ट करेंगे, क्योंकि वो सारा इंडेक्सिंग का खेल है, आपको इतना तो आइडिया आई थिंक होगा ही। तो i is less than, अच्छा आप एक स्ट्रिंग को चला रहे हैं तो स्ट्रिंग को आप एक्सेस करना चाह रहे हैं तो उसको ट्रेवर्स करना चाह रहे हैं तो आप कहाँ तक कर सकते हैं, स्ट्रिंग की लेंथ तक, उससे ज़्यादा तो आप कर नहीं सकते हैं। तो स्ट्रिंग की लेंथ तक आप इसको करेंगे तो इसको एस टी आर हमारे पास है डॉट लेंथ तक, ठीक है, ये हमने चलाया। अब ये जो S T R dot length तक आपने चलाया तो आप यहाँ पर भी इसको सीधा ऐसे कर सकते हैं, या फिर आप क्या कर सकते हैं, ये एस टी आर ये जो लेंथ है ना, इस लेंथ को आप क्या कर सकते हैं, कहीं सेव भी करवा सकते हैं, और सेव करवाने के बाद में फिर वहाँ पर आप सीधा एस टी आर पास कर सकते हैं। तो दोनों ही ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो उसके बाद में आप क्या करेंगे, इसको चलाने की, इससे आगे चलाएंगे, सॉरी ये, ठीक है, और ये आपका आई प्लस प्लस आप इसको आगे तक चलाते जाएंगे। ये आपका फॉर लूप जो है वो काम करेगा, और इस फॉर लूप के अंदर फिर आप क्या करेंगे, इसको प्रिंट करवाते जाएंगे। तो जो आपने ये एस टी आर प्रिंट करवाया है, इस प्रिंट को करवाने का भी आप तरीका देखना कैसे बदल जाएगा। आप इस तरीके से लिखेंगे अगर आपको चाहिए मान लीजिए कि भाई आपको इस तरीके से प्रिंट करना है कि कौन से पोजीशन पर कौन सा कैरेक्टर है, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये आपके पास एक पूरी स्ट्रिंग है, मैं चाहता हूँ कि मेरे फर्स्ट पर कौन सा कैरेक्टर है वो सामने आए, सेकंड पर कौन सा कैरेक्टर है वो सामने आए, थर्ड पर कौन सा कैरेक्टर है वो सामने आए। तो इस तरीके से मुझे इसको खोल के रखना है, ठीक है ना। तो अब अगर मैंने सीधा एस टी आर लिख दिया यहाँ पर, तब तो वो एक साथ आ गया, ठीक है, इंडेक्सिंग का तो कोई मतलब ही नहीं रहा, ठीक है। तो उस केस में आप क्या करेंगे, आप लिखेंगे यहाँ पर, पहले आपको पोजीशन दिखानी हो क्योंकि आपको इंडेक्स लिखने हैं, तो पहले तो आपको पोजीशन चाहिए। तो आप क्या लिखेंगे, कैरेक्टर एट पोजीशन, ठीक है, कि भाई कैरेक्टर की पोजीशन क्या है, ठीक है, और वो पोजीशन क्या होगी, वैसे तो देखो आई होगी लेकिन वो जीरो से स्टार्ट होती है तो हम आई प्लस वन लिख देते हैं ताकि जीरोथ पोजीशन पर हमको देखना अच्छा नहीं लगता है किसी भी चीज़ को, तो हम जीरो प्लस वन कर देते हैं ताकि वो वन से स्टार्ट हो जाएगी चीज़, ठीक है। वैसे आपको पता ही है कहाँ से स्टार्ट होती है, हमने डिस्कस कर लिया है इसको ऑलरेडी। तो आई प्लस वन से इसको स्टार्ट कर देते हैं, ठीक है। आ, अब अगर सीधा आई प्लस वन से स्टार्ट कर दिया तो फिर जो आगे वैल्यू आएगी वो दोनों अपेंड होके आएगी, मतलब एक साथ आएगी, तो हमको थोड़ा देखने में दिक्कत होगी। तो हम क्या करेंगे, फिर वही प्लस लगाया, डबल कोट्स के अंदर लिख देंगे, कुछ भी लिख दीजिए, इज कर दीजिए, ठीक है, और उसके बाद फिर प्लस कर दीजिए, तो ये is as it is print हो जाएगा, आई प्लस वन की वैल्यू प्रिंट हो जाएगी। और साथ साथ में फिर आपको क्या चाहिए, अब आपको ये बताना है कि आपने जो <clears throat> इसको हटा देते हैं, आपने जो कैरेक्टर्स हैं उनकी पोजीशन देखनी है। तो आपको याद होगा इससे पहले हमने जस्ट कौन सा फंक्शन यूज़ किया है, सेट कैर एट, और यहाँ हम कौन सा फंक्शन यूज़ करेंगे, हमको कुछ सेट तो करवाना ही नहीं है, हमें तो अब कैरेक्टर को प्रिंट करना है। तो उसके लिए आपको कैरेक्टर का क्या प्रिंट करना है, आपको कैरेक्टर जो है वो देखना है कौन सा है। तो वो देखिए अब आप S T R dot sorry char at function कि इस इंडेक्स पर कौन सा कैरेक्टर है, तो ये आई जो है वहां आएगा वन, तो यहाँ पर क्या होगा, जो जीरो पर जो कैरेक्टर होगा उसको ये वन के सामने लिख देगा। तो वन पर ये आ गया, टू पर ये आ गया, थ्री पर ये आ गया, और आपका कैरेक्टर का काम हो गया। तो सिर्फ S O P system dot out dot print से भी आप काफ़ी इंटरेस्टिंग काम कर सकते हैं अगर आपने थोड़ा सा इन पर काम किया हुआ है अच्छे से तो, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चीज़ें प्रिंट हो जाती हैं।
आ, अगर आपको मान लीजिए इसकी लेंथ निकालनी होती तो आप क्या करते, S T R dot length नाम से एक फंक्शन होता है, वो आप फंक्शन ले सकते थे और आपकी लेंथ भी निकल करके आ जाती। तो इस तरीके से आप आ, ये काम कर सकते हैं। अब वो एक साथ, चलिए कोई बात नहीं, क्या बोलता है, ठीक है, चलिए ये, ये आपसे कह रहा है कि आपके पास में जो ये एस टी आर लिखा हुआ है, ये, ये आपने ऑलरेडी लिख दिया है, दो बार ये शायद लिख दिया है, ठीक है। Int i equals to S T R dot, अच्छा सॉरी, डॉट लेंथ हो जाएगा। Int i equals to zero की जगह हमने ये शायद गलती से ये लिख दिया है। इनिशलाइजेशन जब आप नहीं करते हैं फॉर लूप में तो ये प्रॉब्लम आती है। कंसेप्ट समझाने में हम कई बार चीज़ों को मिस कर जाते हैं। I is less than S T R dot length और आई प्लस प्लस, ठीक है, कभी-कभी मिस्टेक हो जाती है। जब आई इक्वल्स टू ज़ीरो होगा बिल्कुल ठीक है, लेंथ से कम तक चलेगा, आई प्लस प्लस होगा बिल्कुल ठीक है। एक बार इसको सेव करते हैं, अब देखते हैं कुछ एरर आती है क्या। अभी भी थ्री एरर्स हैं, क्या एरर बता रहा है? हाँ, ये बोलता है example error dot class expected for int, ठीक है, अब दो एरर हैं। चलिए, ये बोलता है character at position plus I plus one, ठीक है, क्या प्रॉब्लम है? System dot out dot print, इसको एल एन कर देते हैं, character at position I plus one plus S plus S T R char at I, ठीक है, ये फोर का लूप बंद हो गया, ये दोनों लूप बंद हो गए हैं। ये प्रॉब्लम है कि ये इसके स्कोप से बाहर जा रहा है, ब्रैकेट आपने ध्यान नहीं दिलवाया है, ठीक है। अब ये फोर के अंदर आ गया है और आपका ब्रैकेट भी बंद हो गया। तो एक बार ब्रैकेट चेक कर लीजिए आप लोग आ, मेरे साथ। वन टू एंड थ्री ओपन है एंड जो ब्रैकेट्स हैं वो आपके क्लोज होने चाहिए, वन टू एंड थ्री, ठीक है। एक बार सेव करते हैं, ठीक है, हो गया है।
देखिए तो इस तरीके से आपको चीज़ें प्रिंट होंगी। ठीक है, हमने वहाँ पर एल नहीं लगाया इसलिए वो ऊपर आ रहा है, इसमें भी हम प्रिंट एल एन लगा देते हैं। ठीक है, तो इस तरीके से आप डिबगिंग कर सकते हैं अपने प्रोग्राम की। इनकेस देखो कई बार क्या होता है कि आपको फार्मूलाज वगैरह या फिर कई बार आपको फंक्शंस के नेम भी ऊपर नीचे हो जा सकते हो जाते हैं। कई बार हम काफ़ी प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस में काम करते हैं तो वो हो जाता है कभी-कभी, बट आपको एरर आती है तो घबराने की जगह आ, उसको सॉल्व करके देखना है। देखिए सबसे पहले आपने ओरिजिनल स्ट्रिंग देखी, देन हमने अब स्ट्रिंग को अपडेट कर दिया है, क्योंकि ये बफर का था इसलिए सारा काम हो रहा है, है ना। और उसके बाद हमने character at position Arya institute दिखा दिया है। ठीक है, अब मान लीजिए मैं इसको अगर स्ट्रिंग करूं, ये काम सब पे करेंगे तो आपको थोड़ा सा चीज़ों को करके देखना होगा, जो नहीं करके देखेगा उसको तो नहीं होगा। अब ये एरर आ जाएगी, तो एरर किस में आएगी, इसके अंदर आएगी, तो हमने इसको हटा दिया है। ठीक है, यहाँ एरर आनी थी, हमने इसको हटा दिया है। स्ट्रिंग अपडेट भी नहीं होगी तो ये हट जाएगा, बिल्कुल ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब अगर हम इसको सीधा भी करेंगे तो ये स्ट्रिंग को देखिए दिख गया। इसका मतलब ये है कि इम्यूटेबल का मतलब ये नहीं होता है कि आप उस, उस पर्टिकुलर स्ट्रिंग की चीज़ों को एक्सेस नहीं कर सकते हैं, बिल्कुल एक्सेस कर सकते हैं, बस मॉडिफाई नहीं कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर देखिए इसकी आ, जो है इंडेक्सिंग अच्छे से देखी और चीज़ें बहुत अच्छे से काम भी कर रही हैं। तो आप एक बार आउटपुट देखिए इसका, और काफ़ी मतलब ये इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है। ठीक है, चलिए तो अब इसी एग्जाम्पल के अंदर चलिए बाकी रखते हैं ये भी। ठीक है, अब मान लीजिए आपको स्ट्रिंग में ऑर्डरिंग करनी है, आपके पास में काफ़ी सारी स्ट्रिंग के अंदर वैल्यूज़ आपने काफ़ी सारी ले ली हैं, अब आपको उनको सॉर्ट करना है। ठीक है, तो इसका आ, कैसे होगा ये आप सोचिए। सबको पता है कि आ, मतलब चीज़ों को अगर आपको सॉर्ट करना हो तो कई बार आपको स्वैपिंग वाला तरीका यूज़ करना पड़ता है, equals to B, B temp equals to A equals to B, B equals to temp, और चीज़ें जो हैं वो सेट हो जाती हैं। ठीक है, तो थोड़ा बहुत जिसने सॉर्टिंग का आइडिया है तो अच्छे से चीज़ें समझ में आएंगी। तो देखिए एक बार, मान लीजिए हम एक स्ट्रिंग लेते हैं, ठीक है, और स्ट्रिंग को कहाँ लेते हैं, इस बार यहाँ लेते हैं। तो अगर मैं यहाँ लिखूँ string name is equals to, और यहाँ पर अब मैं सीधा वैल्यूज़ पास करता हूँ। मुझे लेक्सोग्राफ you know graphical order में ये चीज़ें चाहिए, मतलब आ, मैं कुछ भी लिखूँगा हैदराबाद, मुंबई, दिल्ली, ये तो मुझे ये डिक्शनरी के ऑर्डर में चाहिए। ठीक है, तो ये कैसे होगा, चलिए ये भी देख ही लेते हैं। तो इस तरीके से इसके अंदर आप वैल्यूज़ को लिखते हैं जब आपको ठीक है। तो मान लीजिए मैं यहाँ लिखता हूँ मद्रास, ठीक है। उसके बाद यहाँ मैं लिखता हूँ तो मद्रास हो गया। यहाँ मान लीजिए मैंने लिख दिया बॉम्बे, ठीक है। यहाँ मान लीजिए मैंने लिख दिया दिल्ली, यहाँ मान लीजिए मैंने लिख दिया हैदराबाद, ठीक है। और यहाँ मान लीजिए मैंने लिख दिया आपका कुछ भी, ठीक है, अहमदाबाद, ठीक है, ये लिख दिया। इस तरीके से मान लीजिए आपने लिख दिया, हटा देते हैं बाकी, चलिए, ठीक है, डबल कोट्स आ गए। तो इस तरीके से आपने एक <clears throat> स्ट्रिंग बना लिया है। अब <clears throat> इसके बाद में आप सबसे पहले क्या करेंगे, आपको इनको पहले एक्सेस करना होगा, आ, मतलब इनको एक ऑर्डर में रखना होगा, आ, उसके बाद में आप चीज़ें इस पर काम करना स्टार्ट करेंगे। तो मान लीजिए आप सबसे पहले क्या काम करते हैं, आपको इस स्ट्रिंग की लेंथ भी चाहिए होगी, ठीक है, तो साइज़ चाहिए होगा। तो आप क्या करेंगे, जैसे मान लीजिए आपने लिखा int size is equals to name dot length, ठीक है, ये आपने एक साइज़ ले लिया। तो ये जो नेम आपने ऊपर स्ट्रिंग का एक तरीके से आपने एरे लिया हुआ है, इसको आपने लिख लिया है, ठीक है, और स्ट्रिंग नहीं एरे लिया है, ठीक है ना। तो हाँ, ऊपर जो कर रहे थे वो बता देता हूँ, ये एरे बनाया है आपने, एरे में वैल्यूज़ डाली है, स्ट्रिंग में तो आप हमेशा सिंगल कोट्स में डालते हैं। तो अभी के लिए एक सिंपल मान लीजिए एक एरे है, इसको आपको इसमें कुछ स्ट्रिंग्स डली हुई हैं जिनको आपको <clears throat> सॉर्ट करना है, ठीक है। अब आ, हम इसको क्या करते हैं, लेंथ के बाद में चलाते हैं और सबसे पहले तो हम इसको प्रिंट करवा लेते हैं, सिस्टम डॉट, चलिए एक बार दोबारा यहाँ से शूट करना आप, ठीक है। आ, जो ये क्लास स्ट्रिंग एग्जांपल फोर हमने आ, लिखना स्टार्ट किया है, आ, इसको मैं यहाँ से कट करवाऊंगा और इसे आगे तक ऐड करवाऊंगा, ठीक है। चलिए देखिए, हमने क्लास स्ट्रिंग एग्जांपल फोर एक एग्जांपल लिया है। इसके अंदर जो हमने ये स्ट्रिंग टाइप का एक एरे लिया है, उसमें कुछ वैल्यूज़ को डाला है और अब इन वैल्यूज़ को हम क्या करने वाले हैं, सॉर्ट करने वाले हैं। लेक्सोग्राफिकल ऑर्डर में इनको लेंगे, मतलब डिक्शनरी के ऑर्डर में हमको ये चीज़ें सॉर्ट करवानी है, ठीक है। तो हमने यहाँ पर आ, सबसे पहले ये पूरा काम कर लिया है।
अब देखिए हम इसके अंदर क्या करते हैं, हमने ये वैल्यूज़ इसके अंदर डाल ही ली हैं और उसके बाद में आ, हमने public static void main string args लिख करके और साइज़ यहाँ पर ले ली है। अब एक बार हम इसको प्रिंट करवा लेते हैं कि इसका विदाउट ऑर्डर भी ये किस तरीके से आती हैं। तो मान लीजिए चलिए system dot out dot print हम करवाते हैं और यहाँ लिख लेते हैं the list of places without order, ठीक है, तभी तो हम देख पाएंगे कि वो सॉर्ट हो रही हैं कि नहीं हो रही हैं, ठीक है। तो अभी हम उनको एक्सेस करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे? अभी आपको मैंने पिछले एग्जांपल में बताया था, आप फॉर लूप लगाएंगे। तो मान लीजिए मैंने लगाया फोर और ये लगाया int i is equals to zero, ठीक है, और आई को लेस देन आपको क्या करना है, साइज़ करना है, i is less than size और देन आई प्लस प्लस, ठीक है। तो इस तरीके से आपको चीज़ें वो काम करेंगी और उसके बाद में आप लूप चलाएंगे और लूप के अंदर सिंपली आप क्या लिखेंगे, ऊपर से कॉपी कर लीजिए, यहाँ पर आप कुछ नहीं करेंगे, सिर्फ आपको जो उस इंडेक्स पर वैल्यूज़ होंगी, एरे कैसे करते हैं देख लीजिए, है ना। तो ये सिंपल चीज़ है, ये आई थिंक आपको आनी चाहिए। इस तरीके से नेम ऑफ आई लिखते हैं तो वो पर्टिकुलर इंडेक्सेस पर जो जो चीज़ें होती हैं वो एरे आपको रिटर्न कर देता है, कोई इशू नहीं है उसके अंदर, ठीक है। तो एक बार या तो हम चेक कर लें कि ये किस तरीके से प्रिंट होगा, ठीक है। तो ये आपका एक्सेस हो जाएगा और फाइल का नेम भी स्ट्रिंग एग्जाम्पल फोर ही है, ठीक है। अच्छा, ये नॉन स्टैटिक है। देखो ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। ये क्या बोल रहा है, non static variable name can not be referenced from a static context. Time मिलेगा आपको स्टैटिक मेंबर्स के बारे में भी बात करूंगा कि स्टैटिक मेंबर्स क्या होते हैं, क्योंकि आपने इस नेम को कहाँ लिखा है, इस पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन से ऊपर लिखा है, ठीक है। तो आप अगर यहाँ स्टैटिक लगा दें तो कम से कम ये एरर तो दूर हो जाएगी, ठीक है। ये आपने स्टैटिक लिखा तो ये एरर तो कम से कम दूर हो जाएगी। फिर ये प्रोग्राम एक बार पूरा कर ही लेते हैं, अदरवाइज़ आपका वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा।
ठीक है, हो गया है। देखा अब आ गया the list of places without order क्या है, मद्रास, बॉम्बे, दिल्ली, हैदराबाद, अहमदाबाद। तो जिस ऑर्डर में हमने लिखा है वो तो हमने सक्सेसफुली प्रिंट भाई ये करवा लिया है, लेकिन हमारा काम, काम क्या यही था क्या? नहीं, हमारा काम क्या था कि इसको हम अच्छे से ऑर्डर में लिखें जो कि डिक्शनरी के हिसाब से होता है। तो उसके लिए आप क्या करेंगे, एक बार यहाँ प्रिंट एल एन लगा देता हूँ ताकि आपको अगली बार आउटपुट सही से दिखेगा। इसके लिए क्या होगा कि आपको एक वेरिएबल चाहिए होगा जो टेम्प में आप पहले वैल्यूज़ डालेंगे तब जाकर के वो चीज़ें काम करेंगी। ठीक है, तो आपको अब इसके लिए दो लूप चाहिए होंगे, एक आई का और एक जे का। तो ये आप लोग सब अच्छे से समझ लीजिए, फोर लूप भी आपका इससे कंप्लीट हो जाएगा। तो मान लीजिए एक स्ट्रिंग हमने ली जो टेम्प वाली स्ट्रिंग को रखेगी और अभी के केस में उसमें हम नल पास कर देते हैं। ठीक है, अदरवाइज गार्बेज भी उठा सकता है। अब देखिए आप लिखेंगे क्या, तो यहाँ पर आपने क्या किया, एक फोर लूप चलाया है जो आपका i is equals to zero, i is less than size तक चलता है और i plus plus होता है। उसके बाद एक और लूप चलाया जो कि j is equals to i plus one से चलता है। मतलब पहले पा-, पहले तो आपके पास में क्या है, मद्रास, बॉम्बे, दिल्ली, हैदराबाद है। दूसरे में वो जो दूसरा वाला है उससे पहले वाला कंपेयर करवाना है हमको, और जब m का मद्रास का m एंड बॉम्बे का b कंपेयर होगा तब ये चेक होगा कि भाई इनमें से आ, जो है कौन सा डिक्शनरी में पहले आता है, फिर उसको हम ऊपर लिखवा देंगे और टेम्प में स्वैपिंग करके वो चीज़ हो जाएगी। ठीक है, तो यहाँ पर एक फंक्शन काम आता है कंपेयर टू। कल हमने कंपेयर टू का एग्जाम्पल भी किया था। कंपेयर टू के केस में क्या था, अगर दोनों जो स्ट्रिंग्स हैं अगर वो डिक्शनरी में आ, उसका वो एस्काई वैल्यू से कंपेयर करता है ऑब्वियस, और अगर उनकी वैल्यूज़ जो हैं वो सेम आती हैं तो ये आपको क्या रिटर्न करता है, ज़ीरो करता है। अगर उसकी वैल्यू बड़ी आती है सेकंड की तो ये उसको पॉजिटिव नंबर करता है, अगर छोटी होती है तो वो उसको कोई भी एक नेगेटिव नंबर रिटर्न करता है कंपेयर। ठीक है, तो हमने यहाँ पर इसको यूज़ किया है लेस देन ज़ीरो के लिए, अगर छोटी है आ, उसकी वैल्यू तो वो पहले लिखा जाएगा। तो इस तरीके से वो काम आपका होता जाएगा। तो ये आपके प्रोग्रामिंग में सही से आ जाएगा। ठीक है ना। अब इसके ब्रैकेट्स देख लेते हैं, एक ब्रैकेट यहाँ उसका और एक ब्रैकेट इसका। ठीक है, ये दोनों क्लोज हो गए। One two one two four से आप चेक कर सकते हैं, वन टू थ्री ब्रैकेट्स यहाँ चालू हुए थे और थ्री ही ब्रैकेट्स हमने बंद भी कर दिए हैं। ठीक है, अब आपको क्या करना है, आपका तो स्वैपिंग हो गया, अब आपको अगेन जो ऊपर कोड लिखा है इसी कोड को आपको दोबारा लिख लेना है नीचे, और ये आपको एज इट इज़ प्रिंट करवा देगा। ठीक है, तो जो ये वाला कोड है, ये कोड तो किस काम में आ रहा है, जो भी आपकी स्ट्रिंग अपडेट हुई है उसको प्रिंट करवाने के काम में आ रहा है। तो इसको मैं यहाँ फिर दोबारा लिख देता हूँ, the list of cities after string ordering. ठीक है, और वही नेम ऑफ आई लिख करके उसको साइज तक चलाया है और आपका काम हो जाएगा। ठीक है, तो मेरे हिसाब से सभी को ये चीज़ यहाँ तक समझ में आ गई होगी। अब एक बार इसको सेव करते हैं, कंपाइल करते हैं, कोई एरर नहीं है। देखिए, ठीक है, सबसे पहले वहाँ क्या आ रहा था, मद्रास, बॉम्बे, दिल्ली, हैदराबाद, इस तरीके से चीज़ें आ रही थी। और अब क्या आ रही हैं पूरी जो है अहमदाबाद, बॉम्बे, दिल्ली, हैदराबाद, मद्रास, तो वो डिक्शनरी के ऑर्डर में चीज़ें आ रही हैं। तो ये बहुत ही अच्छा प्रोग्राम है और सॉर्टिंग का प्रोग्राम है, तो आप इसको देखिए। ठीक है, तो इस तरीके से आप अपनी प्रोग्रामिंग हैबिट्स को सुधार सकते हैं। अब आप इसमें एक प्रोग्राम में क्या-क्या चीज़ सीख गए हैं, आप स्ट्रिंग सीख गए हैं, स्ट्रिंग को एक्सेस करना सीख गए हैं, फॉर लूप को चलाना सीख गए हैं, इनर फॉर लूप मतलब एक फॉर लूप के अंदर दूसरा फॉर लूप को भी चलाना इसके अंदर आप सीख गए हैं, और कंपेयर करना सीख गए हैं, क्योंकि आपने यहाँ वन ज़ीरो से लिया, ये आगे वाली वैल्यू से चेक करेगा। फिर कंपेयर टू फंक्शन आप सीख गए हैं कि वो ज़ीरो कब देगा, जब सेम होगा, छोटा होगा तो माइनस वन, बड़ा होगा तो मतलब माइनस वन नहीं, कोई भी नेगेटिव वैल्यू, और जब बड़ा होगा तो प्लस की वैल्यू देगा। तो इस तरीके से ये आपके चीज़ें काम करती हैं। आई होप आपको स्ट्रिंग का कंसेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर हो गया है। अब सिर्फ स्ट्रिंग बफर और बिल्डर क्लास बची है और वो हम कल डिस्कस करेंगे। उसमें आ, आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ हम पढ़ाएंगे, जिसके अंदर क्या होगा, आपके स्ट्रिंग के अंदर आप कैसे किसी स्ट्रिंग की स्पीड चेक करते हैं, इफिशियंसी चेक करते हैं, उसका कोड पढ़ेंगे, और क्या स्ट्रिंग बफर होता है, क्या बिल्डर होता है, इनमें से क्या अंतर है, क्यों हमने जो बाकी दो क्लासेस हैं स्ट्रिंग बफर और बिल्डर, दोनों को हम म्यूटेबल क्लासेस कह रहे हैं, तो इनके अलग-अलग रिक्वायरमेंट क्यों है, उसके ऊपर बात करेंगे। कल आपका जो है स्ट्रिंग टॉपिक हम कंप्लीट कर देंगे, और मानिए आप इससे ज़्यादा एलेबोरेटेड स्ट्रिंग आपने आ, आपको मतलब बहुत रेयर किसी Faculty ने पढ़ाई होगी। ठीक है, तो आप जब भी कहीं प्रॉब्लम में फंसते हैं तो ये वीडियोस देखिए, आपकी स्ट्रिंग हमेशा क्लियर रहेगी। ठीक है, चलिए आज के लिए इतना ही, बाकी जो है नेक्स्ट लेक्चर में देखते हैं।